Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी मेरा Acne journey, जो यहाँ से शुरू होके यहाँ तक कैसे आया है वो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगी और कुछ टिप्स भी दूंगी। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। सो, पहला टिप्स यही होगा, जब भी आपका एक्ने हो रहा है, बहुत ज़्यादा हो रहा है, जो कुछ ठीक नहीं हो रहा है, आपको कुछ अपने साथ एक्सपेरिमेंट नहीं करना है, आपको सीधा जाना है डॉक्टर के पास। डॉक्टर में के पास जाने के बाद आपको अपना हार्मोनल टेस्ट करवाना है, ब्लड टेस्ट करवाना है, उसी से पता चल जाएगा कि आपको ये हार्मोनल प्रॉब्लम की वजह से हो रहा है या फिर नॉर्मली टीनेज टाइम पे या फिर अदर्स कोई रीजन के वजह से हो रहा है। एक्ने होता है हम लोगों का लाइफस्टाइल के वजह से भी, बहुत ज़्यादा बेकार वाला लाइफस्टाइल, जैसे रात भर हम लोग जागते रहते हैं, फ़ोन में चलाते रहते हैं, स्ट्रेस ले लेते हैं, खाना जो मन में आए वही खाते हैं, मैदा खाते हैं, ये सारे चीज़, बहुत सारा चीज़ के वजह से हमें एक्ने भी होता है। अगर एक्ने बहुत ज़्यादा हो रहा है तो शुगर को अपने डाइट से एकदम हटा दो, भूल ही जाओ कि शुगर बोल के कुछ है, आपको शुगर एकदम से लेना नहीं है, आपका एक्ने हील हो जाएगा। आपको अगर एक्ने उससे भी ज़्यादा हो रहा है कि आप प्रोडक्ट भी लगा रहे हो, आपका लाइफस्टाइल भी बहुत ज़्यादा सही है, आपका डाइट भी सही है, सब कुछ आपका परफेक्ट है, फिर भी आपका अगर एक्ने हो रहा है तो फिर आपको इंटरनल भी प्रॉब्लम हो सकता था, जैसे मुझे हुआ था। मुझे क्लास सेवन से एक्ने हो रहा था, मुझे समझ में नहीं आ रहा था, बच्ची थी और पहले तो उतना पता भी नहीं होता था। जब मैं नाइन टेन में आई तब भी, भी मेरा बहुत ज़्यादा एक्ने होता था, तो वही पापा लोग मुझे लेके जाते थे स्किन डॉक्टर के पास। वहाँ से डॉक्टर, पहले डॉक्टर आज से छः साल पहले डॉक्टर उतना ज़्यादा ये नहीं था कि पीसीओडी ये वो, और मैं बहुत ही स्मॉल टाउन से बिलोंग करती हूँ तो मेरे यहाँ वहाँ पे उतना सारा फैसिलिटी भी नहीं था। तो डॉक्टर दिखाती थी, ठीक होता था, मैं भी कुछ होम रेमेडीज ट्राई करती थी, ठीक होता था, फिर कम बैक करता था, मतलब कभी ठीक ही नहीं हुआ है, ठीक हुआ है कम बैक हुआ है, ऐसा टाइप का चलता रहा। फिर मैंने ट्वेल्थ में मुझे पता चला कि मुझे पीसीओडी है, तो पीसीओडी फिर मुझे पेट में भी दर्द होने लगा और भी इश्यूज जब आने लगे, फिर पता चला कि मुझे पीसीओडी है। और पीसीओडी है तभी मेरा स्किन में इतना ज़्यादा एक्ने जो कभी ठीक नहीं होता है। आपको अगर हार्मोनल किसी भी वजह से आपको अगर पीसीओडी ना भी हो, कुछ और हार्मोनल प्रॉब्लम हो, आपको एक्ने तब कभी ठीक नहीं होगा, वो होता रहेगा। तो आपको पहले जो प्रॉब्लम है उसका सोल्यूशन करना है, क्योंकि वो आपका इनबैलेंस रहता है, वो बैलेंस में आ जाएगा, फिर आपका एक्ने का जो भी ट्रीटमेंट कराओगे, फिर प्रोडक्ट लगाओगे या फिर मेडिसिन लगाओगे, वो वर्क करता है। और मैंने जो दिखाया था मैंने आ, फिर मैं फर्स्ट ईयर में जब कोलकाता में आई उसके बाद यहाँ पे रह के मुझे मैंने स्किन डॉक्टर के लिए पता करा। बट मैं आप लोगों को और एक चीज बता दूंगी, बता दे रही हूँ पहले से ही, बहुत सारे टीनेज जो गर्ल है, मैं तुम लोगों को बोल रही हूँ, पहले जब तुम लोगों को एक्ने होगा पहले डॉक्टर के पास जाओ, कुछ छेड़खानी मत करो, क्योंकि एक्ने तभी जब किस वजह से हो रहा है ना, तब अगर पता चल जाएगा ना उसका नस, तो जल्दी से जल्दी उसका ट्रीटमेंट भी शुरू हो जाता है। एक्ने स्कार जो खड्डा होता है ना वो नहीं होता, उससे बच जाओगे। मेरा बहुत सारा खड्डा था, उसको ट्रीटमेंट कराने के लिए लाख नहीं लाखों मैंने खर्चा किया, तब जाके 80% ठीक हुआ है, 20% अभी भी नहीं हुआ है, वो कभी होगा भी नहीं है। जब एकदम फेस फेस में यहाँ से आके देखोगे मेरा, तब जाके तुमको शायद हल्का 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 खड्डा दिख दिख सकता है, अदरवाइज अभी स्मूथ हो गया है। सो, मैं यही आप लोगों को बोलूंगी, अगर पिंपल्स है तो छेड़खानी मत करो, डॉक्टर के पास ही जाओ। बट यहाँ पे भी एक चीज है, ये दो तीन सालों में मैंने जो एक्सपीरियंस किया है, अभी इंस्टाग्राम का जमाना है, रील्स का जमाना है, अभी हर एक सिटी का जो भी है देखना, डॉक्टर लोग अभी बन गया है मिनी ब्यूटी पार्लर, खास करके जो लेडीज डॉक्टर लोग है या फिर जेंट्स भी है, दोनों समान समान ही है, पर पांचों उंगली जैसे समान नहीं होता, वैसे सबको ही नहीं, पर कुछ कुछ है। व्हाइट कलर का डॉक्टर का कोट पहन के इंस्टाग्राम का रील छोड़ता रहेगा, फलाना हो जा रहा है, ढमकाना हो जा रहा है। उनके पास जब ट्रीटमेंट के लिए जाओगे, सीधा आपको कोई प्रेस्क्रिप्शन करता ही नहीं है, अपना मिनी ब्यूटी पार्लर का आपको बोलेगा ये सिटिंग ले लो, वो सिटिंग ले लो, हाथी ले लो, फलाना ले लो, ढमकाना ले लो, ठीक हो जाएगा। यही सारे स्कैम चल रहा है, सो ये सारी चीज से बचे रहना। ऐसे ही मैनिपुलेट करेगा कि आपको लगेगा ठीक हो जाएगा, बट भाई ठीक नहीं होगा। सो मतलब हॉस्पिटल में जो डॉक्टर बैठते हैं ना, उनके पास जाओ। मेरा उनके पास मैंने अपने एक्ने के लिए मैंने ढाई साल मैंने ट्रीटमेंट करवाया। ढाई साल मीन्स व्हाट मैं एक्सप्लेन करती हूँ। मैंने शुरुआती में हॉस्प क्योंकि आ, मैं हॉस्टल में रहती थी, मैं पढ़ती थी, तो मेरे पास उतना तो पैसा नहीं है कि मैं ऐसा नॉर्मली डॉक्टर के पास जाऊं, या फिर मैं घर पे बोलती नहीं थी, सीधी बात, मुझे शर्म आती थी, कितना बोले पापा को, एक आदमी को कितना प्रेशर दे आदमी। तो पापा से मैंने ऐसे ही पूछा था, तो उन्होंने मुझे सर, जो जो सरकार का जो हॉस्पिटल होता है उनके बारे में मुझे बोला था, वो हॉस्पिटल अच्छा है बेटा, तो वहां पे जाके एक बार देख सकते हो। हाँ, हम लोग मिडिल क्लास फैमिली से है, तो हम लोग ये सारी चीज को जो मतलब जो प्राइवेट में जाने से पहले पहले सरकार में जाके अपना ट्रीटमेंट करवाते हैं। सो मैं वहां पे गई, लंबा लाइन पे लगी, धूप में खड़ी होके सारे चीज चल रहा। वहां से डॉक्टर जो मैंने शुरुआत किया, डॉक्टर ने पहले मुझे ब्लड टेस्ट दिया था, ब्लड टेस्ट करवाया, उसके बाद मुझे मेडिसिन दिया गया एंड मेडिसिन चलता गया। और मुझे फेस के लिए ना सनस्क्रीन दिया था, एक मॉइस्चराइजर दिया था, एक लोशन दिया था। मैं सारे प्रोडक्ट आप लोगों को दिखाऊंगी। एक, एक जेल टाइप दिया था, बहुत सारा चीज दिया था, क्योंकि बहुत रेगुलर रे, रेगुलरिटी के साथ सब कुछ लगाना नहीं होता था, प्रॉब्लम वाइज लगाना होता था, ठीक है। हर पंद्रह दिन बाद मैं जाती थी, फिर एक महीना बाद, फिर तीन महीना बाद, फिर चार महीना बाद, ऐसा गैप गैप कर करके मेरा हो गया। फिर ढाई साल मैंने एक लगातार अपना ट्रीटमेंट किया, डॉक्टर मेरा ठीक हो गया था। उसके बाद एक डेढ़ साल, एक साल के बाद ठीक हो गया था, एक डेढ़ साल भी नहीं हुआ, एक साल के बाद ही ठीक हो गया था। बट ढाई साल तक मैंने रखा, क्योंकि डॉक्टर ने बोला था जड़ से मुझे खत्म करना है। और पीसीओडी का पता चल गया था, तो उसका मेरा ऑलरेडी पता चल गया था, तो उसका ट्रीटमेंट मैंने खुद ही अपना आप में करना शुरू कर दिया था। तो अल्हम्दुलिल्लाह टच हुआ, तभी मुझे पीसीओडी नहीं है, पर सिम्टम्स रहता है, तो जिसके कारण बैलेंस में रहना पड़ता है। सो, ये सारी चीज मेरा चलता रहा, उसके बाद मेरा ठीक हो गया। तो आप लोगों को मैं हाईली रिकमेंड करूंगी, एक आप ही के हिसाब से, एक दीदी के हिसाब से, मेरी जो छोटी बहन है या फिर जो बड़ी भी है, आप लोगों को मैं एक ही चीज करूंगी, आप लोगों को मैं दिल से बोल रही हूँ, यहाँ पे कोई मतलब बहुत अभी क्या है ना, मेरा दस साल का सफर शुरू मतलब हो गया है, दस साल से भी ज्यादा बचपन से हो रहा है मुझे पिंपल से ये वो, तो ये सारी चीज जो हो रहा है ना, इससे जो आपका जो एक्सपेरिमेंट हो, होता है, उसके बाद जो आपको जो नॉलेज गेन करते हो ना, आपका एक्सपीरियंस ना कुछ हाई लेवल का ही रहता है। तो इसीलिए मैं बोल रही हूँ, डॉक्टर के पास जाओगे पर हॉस्पिटल के डॉक्टर के पास जाओ, are the best best doctor होता है, क्योंकि वही एक्चुअल में आपको मेडिसिन सजेस्ट करता है। अभी का जो प्राइवेट होता है या फिर जो लेडीज, बहुत सारा जेंट्स लेडीज जो डॉक्टर होता है कोट पहन के ब्यूटी पार्लर में, वो सब में मत जाओ। कोई भी सिटिंग से आपका पिंपल्स नहीं ठीक होगा, ये लिख के रख लो। अगर हो जाए तो यूट्यूब छोड़ दूंगी, होगा नहीं, होता भी नहीं है। समटाइम्स लगेगा कि ठीक हो गया है, फिर कम बैक करेगा, होता नहीं है। जड़ से खत्म करो। और पिंपल्स के लिए मैं एक चीज फटाफट मैं आप लोगों को बोल दे रही हूँ, वो है डाइट पे ध्यान रखो, इस अंदर से क्लीन करो। उसके लिए मेरा ग्रीन जूस है, मेरे स्किन मेरा चैनल पे अपलोड है, उसको खाओ, उससे आपका डिटॉक्स हो जाएगा, आपका स्किन ना ब्लड प्यूरिफाई होगा, क्लीन दिखेगा और आपको एक्ने को हील करेगा। ये हो गया पिलो कवर को चेंज करना, पिलो कवर हर रोज चेंज करना, अपना स्कैल्प में डैंड्रफ है कि नहीं ये देख लेना, डैंड्रफ का भी ट्रीटमेंट करना, होम रेमेडीज डैंड्रफ का भी मैं दिखाती रहती हूँ और आगे भी मैं दिखा दूंगी, वो सारी चीज यूज करना। एंड टाइम से सोना, टाइम से उठना, और एक्टिविटी नहीं होगा ना कभी जिंदगी में पिंपल नहीं होगा, मतलब पिंपल ठीक नहीं होगा आपका। आपको वर्कआउट करना बहुत जरूरी है। जिम ज्वाइन कर लो, जिम नहीं कर पाओगे घर पे करो, वॉक करो, चलो, कुछ भी करो, पर अपना बॉडी को एक्टिवेट रखो, अपने एक्टिविटी करते रहो, बॉडी का पसीना जाना चाहिए। आप अपने अपने ध्यान रखिए, अपना खाने पीने बाहर का कोई भी फूड मत खाना, शुगर एकदम छोड़ दो, मैदा छोड़ दो, एकदम बिग नो, तब जाके आपका पिंपल ठीक होगा, स्किन एकदम क्लियर हो जाएगा। और होम रेमेडीज में दो चीज जो मेरे एक्ने को साथ मतलब मतलब मेरा एक्ने होता था, मेरा जब मैंने बोला ना हार्मोनल प्रॉब्लम अगर रहता है तो कभी एकदम से ठीक नहीं होता है, बैक करता है। पर अगर नॉर्मली अगर आपको एक्ने होता है तो आपको हेल्प करेगा। तो मेरा एक्ने क्या करता था, मैं लगाती थी तो मेरा ड्राई हो जाता था, फिर मेरा एक्ने होता था क्योंकि मुझे तो इंटरनली प्रॉब्लम था। सो, आपको अगर आ, आपको मैं दो चीज़ बता दे रही हूँ। एक है एलोवेरा का, जो घर में जो रॉ एलोवेरा जो प्लांट होता है उसको क्यूब करके काटना, फ्रिज में रख देना, ठीक है। उसके बाद उसको काट दिया, उसके बाद उसका हाथ से कुछ ऐसा ऐसा करके उसको अच्छे से रब करना। अच्छे से रब करने के बाद पाँच मिनट रखना, पाँच मिनट दस मिनट भी नहीं, पाँच मिनट रख के उसको वॉश कर देना। ये एक हो गया। दो नंबर हो गया मुल्तानी मिट्टी, चंदन, चंदन मुल्तानी मिट्टी का पाउडर और गुलाब, गुलाब का जल मिक्स करके लगाना बहुत अच्छा वर्क करता है। और और अगर कर सकते हो तो मैंने बहुत मेहनत किया था। चंदन का जो लकड़ी आता है और उसमें एक सिलवट्टा जैसा आता है, ठीक है, गोल टाइप, उसमें ना अच्छे से घसना, घसने के बाद जो पेस्ट निकलेगा ना, फ्रिज में भी स्टोर कर सकते हो उसको ना, अपने जहाँ जहाँ पे एक्ने है ना वहाँ पे लगा के ओवरनाइट भी छोड़ सकते हैं, ऐसे भी रख दो, इतना अच्छे से सूद करेगा आपका जो बैक्टीरिया रहेगा वो तो किल करेगा और बहुत ही अच्छा वर्क करता है। ये एक चीज कर सकते हो। और आप रोज ग्रीन जूस पियोगे, ग्रीन जूस में क्या क्या मैंने डाला है वो सारी चीज़ भी है, आप देख लेना, अच्छे से मैंने दिखाया है, वो आप ज़रूर पियो। और अपने खाने पाने पे ध्यान दो। और डेयरी जो चीज़ है, मिल्क का जो सारी चीज़ है ना, वो वो कुछ टाइम के लिए एटलीस्ट तो छोड़ ही दो, मैं यही बोलूँगी। और शुगर को तो एकदम नो ही बोल दो। तो ये सारी चीज़ को ध्यान रखोगे आपका स्किन में बहुत हद तक हेल्प करेगा। और हमेशा चेक करते रहना कि पीरियड मिसिंग ना हो, पीरियड का मतलब सही से सब कुछ हो रहा है कि नहीं हो रहा है, क्योंकि पीसीओडी का पीसीओडी का बहुत बड़ा हाथ होता है दोनों का कनेक्शन। सो ये सारी चीज़ का ध्यान रखना है। और आपको मैं एक ही चीज़ और मतलब इम्पोर्टेंट बहुत ज़्यादा है तो एक ही चीज़ एक ही चीज़ करते मैं ये चीज़ बोल ही देती हूँ कि हमेशा जब भी एक्ने हो तो कोई भी ऐसा मतलब कुछ भी देख के सुन के कि दो दिन में ठीक हो जाएगा, एक हफ्ता सात दिन का चैलेंज, तीस दिन का चैलेंज, ऐसा तो बहुत सारा चीज़ देखते होंगे अभी सोशल मीडिया में, ये सारी चीज़ में जाना मत, स्किन का डिस्ट्रॉय हो जाएगा, स्किन एकदम बर्बाद हो जाएगा, आपका जाएगा किसी और का नहीं जाएगा, ना मेरा जाएगा ना किसी और का जाएगा। तो पहले डॉक्टर के पास चले जाओ, डॉक्टर ही आपको बताएगा क्या होगा, क्योंकि ब्लड टेस्ट करने से ही आपको एक्चुअल में प्रॉब्लम पता चलेगा। ये सारे चीज़ आप कर लो, आपका स्किन ठीक रहेगा। और मैं जो जो मेडिसिन खाई थी, मैं पहले डिस्क्लेमर दे देती हूँ, ये सारे मेडिसिन मैंने खाया, मुझे ठीक हुआ, ज़रूरी नहीं कि आपको हो। डॉक्टर के विदाउट डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन कोई भी मेडिसिन को हाथ तक नहीं लगाना। जस्ट मैं अपना जर्नी शेयर कर रही हूँ, इसलिए जो जो प्रोडक्ट मैंने यूज़ किया है वो मैं शो कर रही हूँ, अदरवाइज कोई कोई खाना पीना मत, आपका डॉक्टर ही आपको सजेस्ट करेगा। तो ये है ब्लड के लिए है, प्यूरिफाइव है, ब्लड प्यूरिफाइव। ये एक लोशन है जो मेरा बड़ा बड़ा जो होता था पेन वाला, तब मैं ये लोशन लगा के सो जाती थी। ये भी मैंने मुझे डॉक्टर ने दिया था। ये एक कैप्सूल है, ये सुबह खाली पेट में खाना होता है। पर ये सारे जब मैं मेडिसिन जब दे रहे थे, मुझे पूछा था मैं मैरिड हूँ कि नहीं, मैं प्रेग्नेंट हूँ कि नहीं, बहुत सारा इंक्वायरी रहता है जो वो लोग करते हैं एज के हिसाब से। तो ये सारे चीज़ का ध्यान रखना, ये प्रेग्नेंट वुमेन ये सारे चीज़ नहीं खा सकते हैं, ठीक है। तो ये मेडिसिन मैंने ये मेडिसिन मैंने पूरा ढाई साल खाया है। अभी भी मेरे पास दो है क्योंकि मुझे कभी कभी ज़रूरत पड़ती है तो मैं खाती हूँ। ये मेडिसिन कसमों का आ, ये जेल जो स्किन के लिए मुझे दिया था मॉइस्चराइजर के लिए, तो ये बहुत अच्छे से हाइड्रेट भी करता है और ये मुझे एक्ने के लिए दिया था। और मुझे ये सनस्क्रीन दिया था acne UV gel SPF thirty, ये बहुत अच्छा अच्छा सनस्क्रीन है, ये भी मुझे डॉक्टर ने सजेस्ट किया था। ये एक मेडिसिन है, ये मुझे हफ्ते में एक दिन खाना होता था, जैसे कि मैंने फ्राइडे खाया था तो नेक्स्ट डे फ्राइडे को ही खाली पेट मुझे लेना होता था ये वाला मेडिसिन। और मुझे और एक मेडिसिन था, ये है ये ये एंटी फंगल्स टाइम जो इची इचिंग होता है ना, वो सारे पिंपल्स के लिए था। तो वो भी मेरा मतलब बहुत इचिंग करता था, तो मुझे मैं बहुत ज़्यादा इरिटेट होती थी, तो डॉक्टर ने ये मुझे लगाने के लिए दिया था। और एक पिंपल मतलब जेल था जो कि छोटा छोटा जो पिंपल होता था फोरहेड में, इसमें उसमें लगाने के लिए दिया था। उसमें बड़ा एक्ने में उसमें तो बहुत हेल्प किया था, पर वो अभी नहीं है क्योंकि मेरा उतना हद तक अभी एक्ने होता नहीं है। मेरे एक्ने का जर्नी जो था, ये सारे मेडिसिन का मुझे ज़रूरत पड़ती है, तो ये सारे मेडिसिन है। और वो वाला जो जेल है वो मेरे पास नहीं है, तो वो एक जेल आ, मैं आप लोगों को दिखा नहीं पाई। जो जर्नी रहा एक्ने वो है ये सारे मेडिसिन, डॉक्टर का जो मतलब डॉक्टर के साथ बात करने के बाद डॉक्टर मुझे जो एडवाइस करता था उसको मैं फॉलो करती थी। हेल्दी लाइफस्टाइल को मैंने मेंटेन किया है और तब से अभी मेरा छः साल हो गया है। मैंने जिम ज्वाइन किया था इस एक्ने क्या वजह से और पीसीओडी के वजह से, तो आज तक मैंने जिम ऑफ नहीं किया है क्योंकि मेरा लाइफ चेंज किया है इस वर्कआउट ने। तो वर्कआउट ज़रूर करना और पानी अच्छे से पीना, ये तो नॉर्मल बात है, हम सबको पता है, बट पानी बहुत मतलब हेल्प करता है आपको स्किन को क्लियर करने में। तो दैट्स इट गाइस, ये सारी चीज़ को आप फॉलो करना और अच्छे डॉक्टर को दिखाना, डाइट पे फोकस रखना, अपने आप को क्लीन रखना, हाइजीन मेंटेन करना। और कुछ भूल रही हूँ क्या? हाँ, बाहर का फूड मत खाना और कोई भी प्रोडक्ट उस टाइम मत लगाना, सारे प्रोडक्ट को ऑफ कर दो। मार्केट में जो सीरम वगैरह कुछ मत लगाना, अगर एक्ने हो रहा है तो डॉक्टर के पास जाओ, डॉक्टर का प्रोडक्ट लगाओ। और होम रेमेडीज में मैंने जो बोला वो मुझे हेल्प किया था, आपको अगर सूट करे तो आप ट्राई कर सकते हो, पर रिकमेंड मैं कभी नहीं करूँगी। दैट्स इट गाइज, यही सारे चीज़ था। आई होप आप लोगों को थोड़ा बहुत आइडिया मिल गया होगा कि आप लोगों को क्या करना है नहीं करना है। एंड फिर आप लोगों से मैं मिलूंगी नेक्स्ट ईयर में न्यू वीडियो के साथ, न्यू ईयर में। और ये वीडियो 2023 का वीडियो 23 में ही ख़त्म हो रहा है। आई होप आप लोगों को अच्छा लगा हो एंड अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, लाइक कर देना और मुझे थोड़ा सा प्यार दिखा देना, सपोर्ट कर देना। सो यस गाइस, तो फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, हेल्दी रहिए, अच्छे से रहिए। बाय।